Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, window AC पे आइस क्यों होती है? आप एसी ऑन करते हैं उस समय क्या होता है, काफ़ी टाइम के बाद जब एसी ऑन करते हैं उस समय आइस आती है। और आइस आती है आप तो उस समय क्या reason होते हैं, आप कैसे चेकआउट करें, और उसमें मतलब पांच reason मैं बताऊंगा आपको, स्टेप बाय स्टेप आप चेकआउट करेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अभी जो एसी है इसमें भी आइस आई थी और मैंने उसके बाद जो आइस आई इसमें क्या reason था वो भी मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। आपको कहना बस इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, जैसे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ अच्छे से समझ आ जाए। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमने क्या किया, एसी को ऑन किया। एसी जब ऑन करते हैं काफ़ी टाइम के बाद उस समय क्या होता है, जो गैस होती है, जो रेफ्रिजरेंट होती है वो नीचे होती है। इस समय थोड़ा सर्कुलेशन में टाइम लगता है तो इस वजह से आइस आती है। तो आप फर्स्ट टाइम जब एसी को ऑन करते हैं उस समय क्या करें, आप एसी को कम से कम पाँच मिनट या दस मिनट तक आप रनिंग कंडीशन में रखें, ठीक है। रनिंग कंडीशन में जब रखेंगे आप दस मिनट तक, उसके बाद जो आइस होगी आइस वहाँ से चली जाएगी, ठीक है। कुछ एसीओ में ऐसा होता है क्योंकि गैस मतलब बहुत टाइम के बाद एसी ऑन करते हैं तब ये दिक्कत आती है कि वहाँ पे गैस का सर्कुलेशन जब तक प्रॉपर तरीके से पूरे तरीके से नहीं हो पाता है तब तक वहाँ पे आइस रहती है। तो वहाँ पे क्या है, जब आइस होगी बहुत ज़्यादा आइस इकट्ठी होगी, आइस जमने लगेगी पाइपों पे आगे, तो थोड़ी देर के बाद वहाँ पे आइस चली जाएगी। उसके बाद भी अगर आइस नहीं जा रही है तो इसमें क्या है, सबसे पहले जो कॉमन reason होता है वो ये होता है कि वहाँ पे जो होता है आपका जो एयर कंडीशन है बहुत ज़्यादा डस्टी है, आपका window ac आगे से डस्टी है, उसका कंडेंसर डस्टी है, या फिर उसका फ़िल्टर चोक है, या फिर बैक साइड उसका हीटिंग कंडेंसर बहुत ज़्यादा चोक है। तो आप उसको service को चेकआउट करें कि service कराएं उसकी, अगर बहुत ज़्यादा डस्टी है तो आप उसको service कराएं, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मोस्टली जो भी फॉल्ट होता है वो अगर बहुत ज़्यादा डस्टी होता है आपका एयर कंडीशन, इसी वजह से ये दिक्कत आती है, ठीक है। तो सेकंड नंबर पे क्या है आपका, अगर फिर भी आपने service करा दी उसके बाद भी वहाँ पे आइस आ रही तो आपको चेकआउट करना है आपकी रेफ्रिजरेंट कम है, उसमें जो गैस है वो कम है। अगर गैस कम होगी तो आपके जैसे सक्शन वाला पाइप है वहाँ पे आइस आएगी, उसके बाद आपका जो आगे कंडेंसर है उसमें भी आइस आएगी, जो एपोरेटर है पूरा, ठीक है, आगे वाला। तो आप गैस को चेकआउट करें कि गैस वहाँ पे कम नहीं होना चाहिए। अगर आपकी गैस ठीक है उसके बाद भी वहाँ पे आइस आ रही तो थर्ड जो reason होगा वो ये होगा कि वहाँ पे आपका जो फ़ैन मोटर है वो नहीं चल रहा होगा, ठीक है। जो फ़ैन मोटर होगा वो एयर नहीं फेंक रहा होगा आगे, इसी वजह से वहाँ पे आइस आती है। तो आपका फ़ैन मोटर जो होगा अगर वो नहीं चलेगा तो वहाँ पे ये दिक्कत आएगी कि आइस आएगी, क्योंकि वहाँ पे कंप्रेसर आपका चलेगा और फ़ैन मोटर नहीं चलेगा तब आइस आने के चांसेस रहते हैं। तो आपको फ़ैन मोटर चेकआउट कर लेना है कि उसकी स्पीड वीक ना हो, उसका जो कैपेसिटर होता है वो वीक हो जाता है तो स्पीड स्लो हो जाती है, तो आप उसको चेकआउट करें कि कैपेसिटर वीक ना हो। अगर आपका फ़ैन मोटर फॉल्टी है तो आप उसको रिप्लेस कर दें, जो आइस आने की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। फोर्थ नंबर पर आप चेकआउट करें कि उसका जो कंप्रेसर होता है वो मतलब डायरेक्ट नहीं चलता हो। अगर कंप्रेसर आपका डायरेक्ट चलता रहेगा तो वहाँ पे क्या होगा, और फिर जब डायरेक्ट चलेगा उसके बाद भी जैसे कि आप रिमोट से बंद कर देते हैं और वहाँ पे जो रिले होती है वो बाईपास कर देती है तो डायरेक्ट रिले फॉल्टी हो जाती है, तो वहाँ पे कंप्रेसर आपका कंटिन्यू चलता रहता है, ठीक है। अगर आप रिमोट से बंद करते हैं तब तो इस कंडीशन में क्या हुआ, आपका जो मतलब फ़ैन नहीं चलेगा और आपका आइस आना स्टार्ट हो जाएगी, जो आगे एपोरेटर है पूरे मतलब एसी में ही आइस ही आइस हो जाएगी अगर आपका जो कंप्रेसर है डायरेक्ट चलता रहेगा। तो आप इसको चेकआउट करें। और आपका अगर सेंसर सेंस नहीं करेगा, कूलिंग कॉइल सेंसर है या रूम टेम्परेचर सेंसर है, कूलिंग को सेंस नहीं करेगा, तब भी ये फॉल्ट आएगा कि आइस बहुत ज़्यादा आएगी। तो आप ये दोनों चीज़ चेकआउट करें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद भी अगर आइस आती है तो आपको चेकआउट कर लेना चाहिए कि आपका जो सिस्टम है कहीं से चोक है, चाहे वो कैपिलरी ट्यूब से चोक हो या फिर आपका ड्रायर फिल्टर से चोक हो। अदरवाइज़ और भी कहीं से हो सकता है, जैसे कि आपका हीटिंग कंडेंसर हो गया या फिर आपका एपोरेटर हो गया। तो वहाँ पे क्या है, अगर वहाँ से कहीं से चोक है सिस्टम तो आप उसको चेकआउट करें। चोकिंग की वीडियो मैंने पहले से ही बहुत ज़्यादा अपलोड कर दी है, तो आप वो जाके देख सकते हैं। तो आपको क्या चेकआउट करना है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैंने चार पांच reason बताए जो आप मोस्टली यही ये सारे reason होते हैं, तो आप स्टेप बाय स्टेप इन सारे रीज़नों को चेकआउट करें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये मतलब जो window ac है इसमें देख रहे हैं आप, मैंने क्या किया है, इसमें जो प्रॉब्लम थी वो ये थी कि service की दिक्कत थी। उसके बाद मैंने एसी को ऑन किया तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो आइस है हल्के हल्के मेल्ट होना स्टार्ट हो गई। तो आप इसी तरीके से अगर आपके सामने ये फॉल्ट आ रहा है तो अब आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, जो मैंने फर्स्ट मतलब पहली दफ़ा जो बताया था। तो आप स्टेप बाय स्टेप इस सारी चीज़ चेकआउट करें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अभी इसकी भी आइस बिल्कुल मेल्ट हो गई। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.